नमस्कार दोस्तों, एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं घर पर बिल्कुल आसान तरीके से मोजेरिला चीज बनाना बता रही हूँ। ये पिज्जा सीरीज का लास्ट वीडियो है। इसके पहले मैंने बता दिया है आपको कि घर पर बिना ओवन के पिज्जा कैसे बनाते हैं, घर पर पनीर कैसे बनाते हैं, पिज्जा सॉस कैसे बनाते हैं। इस तरीके के वीडियोस मैं लाती रहती हूँ, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए।
ये देखिए, इस तरह का चीज़ बनकर तैयार होगा। मार्केट में चीज़ बहुत महंगा और केमिकल से बना मिलता है। आप पिज्ज़ा से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आई बटन दबाएं। वीडियो के लास्ट में आप पिज़्ज़ा रिलेटेड वीडियोस की क्लिप देख सकते हैं।
अब मैं बताने जा रही हूँ कि मोजेरिला चीज कैसे बनाते हैं।
चीज़ बनाने के लिए चाहिए 1 लीटर दूध, 2 बड़े चम्मच नींबू का रस, 1 बड़ा चम्मच घी, हाफ टी स्पून नमक, 1 चम्मच मैदा, करीब 7.5 ml।
दूध को गर्म करना है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखें और दूध को 2 से 3 मिनट तक गर्म करें। दूध को इतना गर्म करना है कि उंगली से छूने पर दूध थोड़ा ज़्यादा गर्म लगे। इसे चम्मच से चला दें ताकि नीचे से दूध बर्तन में ना बैठे। दूध को उबालना नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखें आप। दूध को चेक करके देखें दूध गर्म लग रहा है कि नहीं। उंगली डालने पर दूध गर्म लग रहा है थोड़ा ज़्यादा, इस तरीके से चेक करें। अब गैस को ऑफ कर दें। गैस ऑफ करने के बाद इस नींबू के रस को इसमें ऐड करें और चम्मच से चलाते रहें। चम्मच से इसे चलाते जाएंगे तो अलग समझ में आएगा। ये देखिए, धीरे धीरे चीज़ अलग हो रहा है इस तरीके से। ये थोड़ी लंबी प्रोसेस है, ये थोड़ा धीरे धीरे दूध फटते जाता है और ये चीज़ अलग होगा। ये देखिए, आपको समझ में आ रहा होगा। आप थोड़ा वेट करिए। ध्यान रखें, चीज़ धीरे धीरे बनता है। एक बात का और ध्यान रखें आप कि इसमें दूध को उबालना नहीं है, सिर्फ गर्म करना है, क्योंकि चीज़ थोड़ा चिकना बनता है। यहाँ हमें पनीर नहीं बनाना है। यहाँ वीडियो एक भी कट नहीं किया है। आपको बताना भी ज़रूरी है कि कितना टाइम लगता है चीज़ बनाने में। ये देखिए, ये चीज़ थोड़ा चिकना है, पनीर थोड़ा रवेदार बनता है। ये देखकर समझ में आ रहा होगा आपको। इस प्रोसेस को होने दीजिए आराम से। धीरे धीरे चीज़ अलग हो रहा है। 4 से 5 मिनट में अलग हो जाता है इससे चीज़। यदि आपका चीज़ अलग नहीं हो रहा है, इससे पूरा दूध ठीक से फट नहीं पाया है, तो आप गैस को स्लो फ्लेम में मिनिमम 1 मिनट तक के लिए इसे गर्म होने दें। गर्म करने पर इससे पूरा चीज़ अलग हो जाएगा और पानी अलग दिखने लगेगा आपको। ये देखिए, चीज़ अलग हो गया है और पानी बिल्कुल अलग हो गया है। इस तरीके का होना चाहिए आपका भी।
फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसे किसी भी जालीदार छन्नी के ऊपर कपड़ा डालकर उसमें छान लें। इस तरीके से पानी अलग हो जाएगा और चीज़ बिल्कुल अलग हो जाएगा। इस पानी का यूज फिर से चीज़ या पनीर बनाने में कर सकते हैं। ये हेल्थ के लिए अच्छा होता है, आप भी पी सकते हैं और बच्चे को भी पिला सकते हैं। और इसका यूज़ सब्जी बनाने में भी कर सकते हैं आप। इससे पानी अच्छे से अलग हो गया है। ध्यान रखें, आप इसमें भी पानी डालकर अच्छे से इसी छन्नी के ऊपर ठंडा पानी डालकर अच्छे से इसे वॉश कर सकते हैं। यहाँ मैंने नहीं किया है, आपको मैंने बता दिया, आप करने को कर सकते हैं।
इस चीज़ को इस तरीके से गोल कर लें। बर्तन में थोड़ा ठंडा पानी लें, इसे इसमें थोड़ा थोड़ा डिप करें, पूरा ना करें, और इसे हाथों से इस तरीके से दबाते जाएं। इसमें जो भी एक्स्ट्रा नींबू का रस होगा तो वो भी निकल जाता है ऐसा करने से, और ये चीज़ थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। इसे आप ज़रूर करें, तभी मोजेरिला चीज़ आपका बन पाएगा अच्छा। अच्छा चीज़ बनाना है तो इस प्रोसेस को कम से कम 5 मिनट तक ज़रूर करें। इसे इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डिप करें पानी में और हाथ से इस तरीके से दबाएं। ये अच्छा सॉफ्ट भी हो जाता है ऐसा करने से।
दोनों हाथों से पुश करते हुए चीज़ का एक्स्ट्रा पानी निकाल लें ताकि इसमें एक्स्ट्रा पानी ना हो। चीज़ को जार में डालें। इन सभी को मिक्स करना है। 1 बड़ा चम्मच घी, 7.5 ml मैदा या 1 चम्मच, हाफ टी स्पून नमक, इन सभी को पीसना है। इसे मिक्सर में पीस लें। ये पिस गया है, आप इसे निकाल लें। इस तरीके से किसी भी बर्तन या बाउल में निकाल लें, जिस तरीके का आपको शेप देना हो। इसे 2 से 3 घंटे के लिए फ्रीजर में रख दें सेट होने के लिए। 2 से 3 घंटे में आप इसे फ्रिज से निकाल लें और फिर इसे यूज़ कर सकते हैं। ये अच्छा शेप ले लिया है। अब आप इसे निकाल लें स्पून या चाकू की हेल्प से। ये देखिए, स्पेशल चीज़ तैयार है बनकर। आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा चीज़ बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, चीज़ को आप फ्रिज में स्टोर करके रखें क्योंकि बाहर के टेम्परेचर पे जल्दी मेल्ट होता है। आप देख सकते हैं कद्दूकस करने पर यह कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है मोजेरिला चीज़। रियली बहुत ही आसान है इसे घर पर बनाना, आप ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये चीज़ बनकर तैयार है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye, take care.